आपर ट्रैफिक काफी जाद है और नौइज भी काफी जाद है तो यह बोट ब्रेंड की सस्ते वाली एक प्रीमियम एरफोन इसमें कम प्राइज में बहुत सारे प्रीमियम फीचर्स दे गए हैं इसको मैं पिछली से यूज कर रहा हूं क्या अच्छी बाते लगी क्या बुरी बाते लगी सब कुछ आपको मैं डिटेल में बताऊंगा ताकि आप एक decision ले पाएं कि इसको buy करे या ना करें लेकिन उससे पहले pricing की बात करें तो 1300 रुपीज इसका launch day price था लेकिन normal days में आपको 1500 रुपीज की मिलेगी बाकि मैंने इसको इसकी official website से 1300 रुपीज का buy किया था लेकिन मैं इसको 1500 रुपी के price पर ही judge करूँ कि 1500 रुपी में इसको buy करे या ना करे तो आपना फड़ावट से review कर लेते हैं start तो unbox तो मैं इसे already कर चुको हूँ बाकि एक बड़ी box के उपर नजर मार लेते हैं तो आगे की side पर जो है TWS की image बनी है पीछे की side पर इसके features mention किये गए है और box के नीचे हमें इसकी manufacturing details और MRP देखने को मिलती है बाकि box content की बात करें तो सबसे पहले बहुत सारा paperwork देखने को मिलता है जिसमें की main है user manual और एक warranty का बाकि ये TWS one ear की warranty के साथ में आती है नेक्स कुछ extra earmuffs देखने को मिलते है लार्ज और small size के नेक्स एक type C to type A charging cable दी गई है जिसकी quality ठीक ठाक है length आप देख सकते है नेक्स main बात करें charging case और earphone की तो light blue color का charging case है इसमें black and white color भी available है इसकी बात करें तो उसका जो design and shape है जो एक evergreen design रहता है charging case का वही हमें design देखने को मिलता है जो कि अच्छा लगता है देखने में ये वाला charging case भी काफी अच्छा लग रहा है और size भी compact है ना जादा बड़ा है ना एकदम छोटा है और इसका जो total weight है 40 grams है बाकि material एक अच्छी quality का matte finish वाला plastic यूज लग है नीचे की side पर type C charging port और एक reset button देखने को मिलता है बाकि built wise charging case मुझे काफी बढ़िया लगा इसकी जो hinge है वो एकदम stable दी गई है बिल्कुल भी loose feel provide नहीं करती है open या close करते हैं जो sound आती है वो एक premium feel देती है next earphone की बात करें full inner design की earphone है rubber earmuffs वाला design है material एक अच्छी quality का glossy plus matte finish वाला plastic देखने को मिलता है stem वाली side पर और housing वाले part पर glossy plastic देखने को मिलता है बाकि overall matte finish वाला plastic है दोनों का combination earphone को एक premium feel provide कर रहा है बाकि इसकी earmuffs की rubber soft है और जो speaker grill है वो भी metal की देखने को मिलती है जो की अच्छी बात है नेक्स यापर functions और features की बात करें तो दोनों earphone पर indication light देखने को मिलती है और दोनों ही touch control के साथ में आती है touch control कैसा work करता है बता देता हूं दोनों side के singer tap पर song को pause या प्ले कर सकते है या फिर call को answer कर सकते है right side के double tap पर next song प्ले होता है left side के double tap पर previous song प्ले होता है और दोनों side के double tap पर call को reject कर सकते है right side के 3 second के long tap पर gaming mode को on off कर सकते है left side के 3 second के long tap पर music mode change कर सकते है तो यह तो इसके touch control जो की एकदम fine work करते है लिकिन या पर मुझे कुछ कमिया देखने को मिली तो इस earphone के touch के through हम volume control नहीं कर सकते voice assistant operate नहीं कर सकते यह दो मुझे कमिया लगी अगर यह दो functions भी दे देते तो काफी बढ़िया हो जाता बाकि यह earphone IPX 4 rating के साथ में आते है water resistant है तो हलके फुल के पाने की चीटे या पिर पसीना लग जाता है कोई problem नहीं आएगी next bluetooth और connectivity की बात करे तो 5.3 bluetooth version के साथ में आते है तो मैं इसको android phone, iphone, laptop, tino से connect कर चुका हूँ मुझे कोई भी problem नहीं देखने को मिली और साथ ही में इसमें google fast pairing देखने को मिलती है तो काफी जल्दी यह connect हो जाती है plus charging के इसमें और earphone में कितनी percentage battery है यह आपको bluetooth settings में show हो जाएगी जोगी काफी बढ़िया बात है और इसकी जो connectivity है 10 meter याने की 20 foot step की range में एकदम fine work करती है और साथ ही में इसमें dwell connectivity भी दी गई है मतलब एक time पर दो device से connect कर सकते है जैसे मैंने earphone को अपने tab से connect किया हूँ है एक time पर मेरे smartphone से भी connected रहेगी एक time पर इस earphone को मैं दो device पर use कर सकता हूँ और यह feature इसका एकदम fine work करता है नेक्स इसमें हमें in-air detection का feature भी देखने को मिलता है कैसे work करता है बता देता हूँ जैसे मैंने earphone को कानों में लगा लिया अब जैसे ही मैं कान से बाहर निकालूंगा song pause हो जाएगा जैसे कानों में लगाऊंगा play हो जाएगा निकालूंगा pause हो जाएगा play हो गया तो यह feature इसका अच्छा work करता है लेकिन कई बार कुछ जगा पर हलका-fullका problem दे देता है जैसे कभी-कभी अलकी से कानों से लूज हो जाती है earphone तो pause हो जाता है तो play करना पड़ेगा तो यह problem देखने को मिल सकती है मुझे यह problem लगी हलकी-फुलकी नेक्स, app support की बात करें तो यह earphone Baud Herribles app support के साथ में आती है जिसके थुरू हम इसकी sound quality में changes कर सकते हैं इयरफोन में कितनी percentage battery है ये सब चीज़े देख सकते हैं इसके touch control में changes कर सकते हैं और साथ ही में इसका जो in a detection का feature है on off कर सकते हैं जो कि इस इयरफोन की मुझे काफी अच्छी चीज़ लगी इसमें app support दिया गया क्योंकि जो इसकी इयरफोन की housing का size है वो एकदम perfect दिया गया है ना जादा बड़ा है ना एकदम छोटा है तो मेरे कानों में तो एकदम proper fit बैटती है मैंने इसको लगा कर जिम में work out किया है running करी cycling करी मतलब मेरे कानों से बिलकुल भी lose नहीं हो रही थी और घर में भी जब में normal activities कर रहा था like बैट कर, walk करते वक्त, खाते वक्त इसको लगा कर तेज-ज़ की हस रहा हूँ मैंने इसको लगा कर brush भी किया मेरे कानों से मतलब भूत ही minor सी lose हो रही थी जो की normal सी बात है सबसे पहले चीज़ इसमें दो टाइप की sound quality सुनने को मिलती है एक है watch special audio और दूसरी है balance sound तो यहाँ पर जो special audio है वो इसमें preset रहती है उसके बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं bass की इसमें काफी अच्छा thumping, premium bass सुनने को मिलता है deep है, loud bass है, overpowered नहीं है जो bass lovers है उनको इसका bass काफी अच्छा लएगा मुझे personally bass इसका काफी बढ़िया लगा vocals एकदम clearly समझ में आते हैं चाहे आप movie देख रहे हैं या फिर song सुन रहे है trebles भी मुझे सही लगे, full volume पर noisy या high feel नहीं देते और instrument की sound भी ठीक ठाक proper पता चल जाते है कौन स्था instrument बज रहे है loudness भी तगडी दी गई है, मैं इसको gym में use कर रहा था और gym में काफी loud speaker चल रहा था इसकी loudness में मुझे gym का audio नहीं सुनाई दी रहा था इतने इसकी loudness दी गई है बाकी आप 70-80% की volume पर ही सुनेंगे इतने इसकी loudness मैं बोलूँगा बाकी जो balance sound है उसमें bass थोड़ा सा कम हो जाता है loudness थोड़ा सी कम हो जाती है बाकी overall मैं same बोलूँगा बाकी इसकी 1500 पी की pricing को ध्यान में रखते हूँ इसकी sound quality को अगर मैं rating दूँ 9 rating दूँगा out of 10 यहाँ पर एक चीज मैं हो रही बोलूँगा 1500 पर में अभी तक bought की जितनी भी earphones आती थी ना सबसे best sound quality इसकी मैं definitely बोल सकता हूँ नेक्स बात करें calling की तो दोनों earphone मिला कर total 4 mics देखने को मिलते हैं और साथ ही में AI environmental noise cancellation के साथ में आती है बाकि मैंने इसका traffic की बीच में जाकर calling test किया है वो एक बार आप देख लीजिए और सुन लीजिए पहले एक बार याप बारता नाज में अब यहाँ पर आप एक call recording चुन रहे हैं इसके mic के थो record हो रही है और एक पर call recording है दूसरे person के end पर call record हो रही है तो यहाँ पर आप अन्राजा लगा सकते हैं कैसे इसकी mic की quality अब यहाँ पर मैं एक दम बोड के बीचो बीच आगया हूँ और यहाँ पर traffic काफी जादा है और noise भी काफी जादा है तो आप अन्राजा लगा सकते हैं यहाँ पर आप कैसी है इसके mic की quality और यह भी प्रॉपर कॉल रिकॉर्डिंग है आउड़ काफी नॉइस था ट्रैफिक का काफी जादा नॉइस आ रहा था इसके थूज मेरी आपने वाइस उनी पहले तो मैं टैरिस पर था वहाँ पर तो इसकी कॉलिंग काफी बढ़िया वक करी आउड़ नॉइस मैं तो वहाँ पर भी नॉइस मैं बोलूँगा 80% तक दब गया था पीच बीच में होन का हलका फुलका कैप्चर हो रहा था नॉइस लेकिन उतना जादा मतलब इरिटेट नहीं कर रहा था और मेरी अवाज क्लियर थी दबा दबा या डिस्टोर्शन नहीं फील हुआ तो डेफ वैसे मैं ज्यादा गेमिंग तो नहीं करता हूँ हलकी फुलकी मैंने इसके थुरूग गेमिंग करी सबसे पहले तो उसकी लॉडनेस अच्छी है और उपर से क्लियरिटी अच्छी है और साथ ही मैं जिसकी लोल अटेंसी है वो भी काफी बढ़िया वर्क कर रही थी तो गंटा 10 मिनिट का टाइम लिया और यह एरफोन चार्जिंग केस से आदे घंटे में फुल चार्ज हो जाते है तो यह पर चार्जिंग स्पीड में अच्छी बोलूँगा नेक्स प्लेबेक टाइम की बात करें कम्पनी ने मेंशन किये अगर आफ 50 परसंट की वॉल्यूम प बीच का प्लेबेक टाइम दिया और यह एरफोन इस चार्जिंग केस से टोटल 4 टाइम्स फुल चार्ज होती है और एक्स्ट्रा 50 परसंट चार्ज होती है तो 100 परसंट के वॉल्यूम पर अवरल जो प्लेबेक टाइम मुझे सुनने को मिला 25 आर्स का अगर मैं इस एरफोन के थू 50 तो 60 परसंट के वॉल्यूम पर म्यूजिक सुनता तो यह अराउंड 30 तो 32 आर्स का प्लेबेक टाइम यह दे देती आप मैक्स तू मैक्स 35 आर्स मान के चल सकते हैं मेरी तरफ से जो टेस्टीड है वो 30 आर्स मैं बोलूगा यह चीज आप देख लीजे इतना मुझे प्लेबेक टाइम सुनने को मिला वित अबोट एयर डॉप सुप्रीम टूली वाइलस एर फोन का डिटेल रिव्यू जो कि रेगलर डेस में आपको 1500 रुपीस के मिल जाईए तो आप डिसाइड कर सकते है कि इसको बाई करे या ना करे तो यहाँ पर बाकी मैं अपने कॉलिटी है, फिटिंग है, डिजाइन है, साउंड कॉलिटी, कॉलिंग, कनेक्टिबिटी, गेमिंग को लेकर, इन एटेक्शन, मल्टी पॉइंट कनेक्टिबिटी, यह सब फीचर्स काफी बढ़िया मैं बोलूँगा, मतलब उमीद नहीं थी कि इतने बढ़िया होंगी, बस एक चीज की कमी लगी, जितना प्लेबेक टाइम बोला है न, 50 आर्स का, उतना नहीं है, 30 आर्स सुनने को मिलेगा, तो देखिए, अगर आपको 25-30 घंटे का प्लेबेक टाइम चल जाएगा, तो डेफिनेटली आप इसको बाइक कर सकते हैं, तो फाइनल कंक्लूजन, अ मिलते हैं आप से ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए होगी टाटा, बाबाई